आज हम पैटन्स करेंगे अपनी कॉपी में ठीक है तो यह देखिए कोश्चन दे रखा है कम्प्लीट दा फॉलोविंग पैटन्स हमें इन पैटन्स को कम्प्लीट करना है हमें यह देखना है कि इन पैटन्स में देखिए कि कितना डिफरेंस है पहले ए नमबर पर वन आया वन के बाद क्या आया फोर आया तो वन और फोर में कितना डिफरेंस है वन के बाद क्या आया two three four three numbers का फिर four के four आया फिर उसके बाद कितने number का difference है फिर से three number का difference है four five six seven seven के बाद ten में फिर three number का इसका मतलब है इस pattern में three three numbers का difference है तो ten के बाद क्या आ जाएगा 11 12 13 13 के बाद 14 15 16 16 के बाद 17 18 19 next five five के बाद 15 आ गया यानि कि ten number का difference है 15 के बाद 25 आ गया 25 के बाद 35 आ गया फिर 45 55 देन 65 c 26 फिर 31 अब इसमें भी five five number का difference है 31 के बाद 36 देन 41 41 के बाद 46 फिर 51 और 56 अब इसमें देखिए 100 100 के बाद 98 फिर 90 यानि कि two two number इसमें कम हो गए है 96 94 94 के बाद 92 देन 90 उसके बाद 88 अब इसमें 120 130 140 150 160 170 180 इसमें कितना इतना difference है 10 10 numbers का difference है so complete the patterns in your notebook और जो भी अब मैं work कर आ रही हूँ आपको अच्छे से करना है यह आपके exams में भी आएगा कर सक्टान कि है